दिल्ली के जंतर मंतर पर देश के नामी पहलवान बजरंग पुनिया की नेत्रित्वों में कुष्टी संग के ब्रजभूशन शरण के खलाफ दिये जा रहे धरने का आज तीसरा दिन है ऐसे में एक बार फिर प्रजभूशन पर यौन शरण के आरोप लगाते हुए धरना दिया जा रहा है अब की बार उन्होंने सपश्ट कर दिया कि जब तक कुष्टी संग के चीफ के खलाफ यौन शरण की एफ आई यार और उनकी गिरिफतारी नहीं होगी तक तक वो धरना खत्म नहीं करेंगे क्योंकि पहले जब उन्होंने अपना धरना खत्म किया था तब वो बहकावे में आ गए थे वहीं अब इस मामले को लेकर बीजेपी नेत्री और खिलाडियों के नियाए के लिए जांच कमेटी में शामिल की गई वहीं जब इस मामले में सुप्रीम कोट ने साथ रेसलर्स की आचिका स्विकार कर ली है जिसमें संग अध्यक्ष भरजभूजन पर F.I.R. की मांगी गई है तो वहीं सुप्रीम कोट ने दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है केस की अगली सुनवाई शुकरवार को होगी तो वहीं आपको बता दें कि जांच के लिए केंद्रिय खेल मंत्राले ने ओवरसाइट कमेटी बनाई थी जिसमें अध्यक्ष मेरी कौम को बनाया गया था इसमें रेसलर योगेश वरदत ध्यान चन्द वॉर्डी त्रिप्ती मुरुगंडे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ओफ इंडिया की सदस्य राधिका श्रीमन के अलावा टियो पीएस कमेटी के पूर्व सीओ कमांडर राधिश राज गुपालन मेंबर थे बाद में छोटे मेंबर के तौर पर बबिता फोगाट को भी शामिल किया गया था बिरो डिपोर्ट सत्य खबर